एक बार किसी आश्रम में एक प्रसिद्ध आचार्य हुआ करते थे आचार्य छात्रों को सदाचारी बनने जूट ना बोलने सत्य पर द्रिड रहने के संसकार दिया करते थे आचार्य की पुत्री विवायोग्य हुई तो उन्होंने सोचा कि शिश्यों की परिक्षा लेकर वे किसी विवेकी शिश्य से अपनी पुत्री का विवाह करेंगे और आश्रम का कार्यबार उस शिश्य को सौप देंगे आचार्य ने कुछ मेधावी शिश्यों को अपने पास बुलाया और उनसे कहा मैं अपनी पुत्री के विवाह के लिए एक सुयोग्य वर का चयन करना चाता हूँ शर्थ ये है कि जो अपने संबंधियों से आँख बचा कर वस्त्रवे अलंकार लाएगा उसी से मैं अपनी पुत्री का विवाह करूँगा चात्र अपने अपने घर चले गए अचार्य की पुत्री बहुत खुबसूरत थी और उसके प्रती सभी आकरशित थे नियत समय तक सभी अपने घरों से आभूशन आदी चुड़ा कर ले आये पर एक छात्र खाली हाथ लोटाया आचार्य ने जब कारण पुछा तो उसने कहा कि मैंने कोशिश तो की पर जब भी मैं चुराने की कोशिश करता तो हर बार मुझे लगता कि कोई न कोई मुझे देख रहा है जहां कोई नहीं भी होता वहां भी भगवान तो होते ही थे आचार्य समझ गए कि वे छात्र ही सच्चा विवेकी है जो हर जगा किसी ना किसी का अस्तित्तो देखता है उन्होंने अपनी पुत्री का उसी से विवाह कर दिया और आश्रम की बाग डोर भी उसे सौंपती इस दुनिया में लोग चाहे कुछ भी कहें पर हमें कभी भी सही रास्ते से भटकना नहीं चाहिए क्योंकि जैसा कर्म हम करेंगे वैसा ही पल हमें जिन्दगी के किसी ना किसी मोड पर मिलेगा ही धन्यवाद